हेलो दोस्तों, welcome to Richyog vlogs. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ नए नवेली दुल्हन का मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ। इजीली ये मेकअप लुक आप घर पे कर सकते हो और सब कम टाइम में आप इस मेकअप लुक को पूरा कंप्लीट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं फ़र्स्ट टोनर यूज़ कर रही हूँ, वन ऑफ my favourite गुलाब जल। गुलाब जल ऐसा टोनर है कि सभी के पास होता है, तो ये मेरा फेवरेट है। इसे मैं स्प्रे कर लूँगी अपने पूरे फेस पे और डैप डैप करते हुए या आप मसाज करते हुए अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे हेयर्स ओपन थे तो मैं इसे सिक्योर कर ले रही हूँ पिन से, क्योंकि हेयर्स आगे आएंगे तो मैं मेकअप नहीं कर पाऊँगी। सो मैं डैप डैप करते हुए अपने फेस में एब्जॉर्ब कर लूँगी। और यहाँ पे मैं मसाज भी कर रही हूँ। और टोनर लगाने से आप सभी को पता है कि हमारी स्किन हाइड्रेट होती है, जो डलनेस होती है स्किन में वो हट जाती है, जो ड्राइनेस होती है वो भी हट जाती है। अब यहाँ पे मैं सीरम यूज़ कर रही हूँ। सीरम के लिए मैं यहाँ पे ओशिया का glow pure fairness serum use कर रही हूँ। इसका मैंने आपके साथ पर्सनल रिव्यू डेमो भी शेयर किया हुआ है। आप सभी को पता है सीरम लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारी अपनी स्किन की केयर करनी ही चाहिए। तो यहाँ पे मुझे दो दाने आ गए क्योंकि आजकल मैं अपनी स्किन की केयर नहीं कर पा रही हूँ, थोड़ा मज, थोड़ा मजबूरी आ गई थी, सो टाइम नहीं मिल रहा था, तो मैं भी अपनी केयर, अपने स्किन की केयर करना स्टार्ट कर दी हूँ। तो यहाँ पे मैंने सीरम लगा लिया है और इस सीरम की बहुत ज़्यादा ख़ास बात ये है कि उसका स्मेल इतना अच्छा है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। ज़रूर आप इसे यूज़ करके देखें और इसका जो मैंने रिव्यू दिया है वो वीडियो को भी ज़रूर आप वॉच करिएगा। तो यहाँ पे मैंने सीरम अच्छे से अप्लाई कर लिया है अपने फेस पे। अब आती है प्राइमर की बारी।
मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का मेकअप प्राइमर लिया हुआ है और ये स्टूडियो परफेक्शन ऑयल फ्री और नॉन ग्रीसी है। ये ऑयल फ्री है और ये सिलिकॉन बेस है। ये प्राइमर बहुत ही अच्छा है, मुझे ये प्राइमर पर्सनली बहुत अच्छा लगा है।
और प्राइमर लगाना इम्पॉर्टेंट है। प्राइमर लगाने से जो हमारा मेकअप है वो फ्लॉलेस दिखता है और कुछ टाइम तक हमारे फेस पे और जो मेकअप है वो स्टे करता है। तो और इसके बाद मैं लगाऊंगी नाइन टू फाइव का weightless mousse foundation, one of my favourite. ये लगाने से जो हमारी स्किन है वो ब्राइट हो जाती है और इसमें बहुत सारे शेड्स आते हैं, तो आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग अपना शेड परचेस करें। यहाँ पे मैंने zero one rose ivory shade लिया हुआ है। मैं अपने फेस पे डैप डैप करते हुए या आप अपने हैंड से भी ब्लेंड कर सकते हो, चाहे आप ब्यूटी ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने डॉट डॉट करके लगा लिया अपने आईज़ पे, अपने नोज़ एरिया में और अपने पूरे फेस पे लगा लिया है, क्योंकि मैं कंसीलर का यूज़ नहीं करने वाली हूँ तो इसी फाउंडेशन से मैं अपने फेस पे या आईज़ के ऊपर नीचे लगा लूँगी। ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से मैं पूरा ब्लेंड कर लूँगी अच्छी तरीके से, और जहाँ पे आपको और डार्कनेस दिख रही होगी तो वहाँ पे आप और एक्स्ट्रा लगा सकते हो। तो कंसीलर नहीं यूज़ कर रही हूँ, इसलिए फाउंडेशन में थोड़ा सा एक्स्ट्रा लगा रही हूँ। तो मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। इसके बाद सेट करने के लिए, मेरा मेकअप फुल सेट करने के लिए मैं यहाँ पे लैक्मे एब्सोल्यूट का S perfect radiance S P F twenty three U V A U V B protection use कर रही हूँ। ये स्किन लाइटनिंग कॉम्पैक्ट है। ये मैं ब्रश के हेल्प से लगा रही हूँ क्योंकि मेरा जो पाउडर ब्रश है वो मिल नहीं रहा था। सो मैं इसी ब्रश से यूज़ कर रही हूँ और इसका जो स्पंज था वो भी बाबू ने फेंक दिया था। तो मैं अपने मेकअप को सेट कर लूँगी इस पाउडर से, या आपके पास लूज़ पाउडर होगा तो वो तो बहुत अच्छी बात है। लूज़ पाउडर लगाने से जो आपको स्वेटिंग होगी वो नहीं आएगी। इसके बाद मैं अपने एब्रो सेट करूँगी। एब्रो सेट करने के लिए लैक्मे का एब्सोल्यूट आईब्रो पेंसिल मैं यूज़ करूँगी। बहुत ही अच्छा आईब्रो पेंसिल है, ये मेरा सबसे फेवरेट है। आपने देखा होगा ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो में मैं इसी आईब्रो पेंसिल का यूज़ करती हूँ। इसके बाद मैं लाइनर लगाऊँगी। तो यहाँ पे मैं फिल कर ले रही हूँ अच्छे से। लाइनर के लिए मैं लैक्मे आइकॉनिक का आईलाइनर यूज़ करूँगी। इसका मैंने पर्सनल रिव्यू शेयर किया और उस वीडियो पे आपने ढेर सारा मुझे सपोर्ट, ढेर सारा प्यार दिया है, तो आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। बहुत ही अच्छा आईलाइनर है और बहुत टाइम तक हमारी आइज़ पे स्टे करता है और ये वाटर प्रूफ बेस है, तो ये वाटर प्रूफ है इसलिए बहुत ही अच्छी बात है। तो स्वेटिंग होगी तो भी आपको कोई नुकसान नहीं होगा या आपका जो आईलाइनर है वो जा मिटेगा नहीं जल्दी। और काजल के लिए मैं यहाँ पे एल एटीन का काजल यूज़ कर रही हूँ। ये भी मेरा वन ऑफ फेवरेट है। इसमें मैंने एल एटीन का बोल्ड काजल, बोल्ड ब्लैक काजल यूज़ किया है, eye drama bold black. So मैंने काजल भी अप्लाई कर लिया है। इसके बाद मैं थोड़ा सा अपने फेस को हाईलाइट करूँगी। और दुल्हन है तो हाईलाइट करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सब लोग देखने तो आएंगे ही ना, तो जहाँ जहाँ ज़रूरत है वहाँ वहाँ पे मैं हाईलाइट करूँगी अपने फेस को। नोज़ एरिया में, चिक एरिया में, और जहाँ पे भी मुझे ज़रूरत है वहाँ पे मैं हाईलाइट कर लूँगी। और आप चाहे तो आप ब्रश के हेल्प से कर सकते हो, मैंने अपने फिंगर के हेल्प से हाईलाइट कर लिया है। चाहे आप ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से भी हाईलाइट कर सकते हो। हाईलाइट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे ऐसा लगता है हाईलाइटर ज़रूर यूज़ करना चाहिए। इसके बाद मैं ब्लश यूज़ करूँगी, तो ये लैक्मे एब्सोल्यूट का ब्लश है। ये बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मैं इसका पर्सनल रिव्यू भी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जल्दी से जल्दी, तो आपने ज़रूर इसे भी ट्राई करके देखना चाहिए। तो हो गई अब मेकअप, पूरा मेकअप मेरा कंप्लीट हो गया है। अब बस जो रह गया है वो है लिपस्टिक। आप देख ही सकते हो कि कितना अच्छा कलर लग रहा है। तो ये है मैबलिन का six forty one pink my red. ये कलर बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। आप लेना चाहो तो ज़रूर इसे परचेज़ करिएगा। तो ये six forty one pink my red है। मैंने लिपस्टिक लगा ली है, अब मैंने अपनी बिंदी भी लगा ली है। मैंने साड़ी के कलर की बिंदी लगाई थी बट वो कैमरा में दिख नहीं रही थी, इस वजह से मैंने रेड बिंदी लगाई। इसके बाद आपके पास जो भी ज्वेलरी होगी वो आप वेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने अपना बड़ा वाला मंगलसूत्र पहन लिया है, तो इसे मैंने वेयर कर लिया है अच्छे से। और इसके बाद आप चूड़ी पहन सकते हो। चूड़ी के लिए मैं अपना चूड़ा पहन रही हूँ, मुझे चूड़ा बहुत पसंद है, तो मैंने यहाँ पे चूड़ा पहन लिया है। और ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, ये सिंपल सा मेकअप लुक आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। इसमें ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट भी नहीं होगा और जल्दी से आपका मेकअप कंप्लीट भी होगा और फ्लॉलेस भी दिखेगा और सब ज़रूर से ज़रूर तारीफ़ करेंगे। और यहाँ पे आप हेयर्स ओपन रख सकते हो या आपके पास घूंघट की परंपरा होगी तो आप घूंघट भी रख सकते हो। तो यहाँ पे मैं मेकअप स्प्रे का यूज़ कर रही हूँ, मेकअप फिक्सर का। और यहाँ पे मैंने किस ब्यूटी का मेकअप स्प्रे लिया हुआ है, इसका भी मैंने रिव्यू आपके साथ शेयर किया हुआ है क्योंकि मुझे बैक टू बैक वीडियोस बनाने हैं। सो मेरा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग करे, इस वजह से मैंने मेकअप स्प्रे का यूज़ किया हुआ है। तो ये वीडियोस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और ये मेकअप लुक ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत इजी वे से मैंने ये मेकअप लुक कंप्लीट किया हुआ है। जिसके पास टाइम ना हो तो ये मेकअप लुक आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई करिएगा। तो अब मैं आपको घूंघट लेके भी बता दे रही हूँ क्योंकि हमारे यहाँ तो घूंघट की परंपरा है। सो मैंने अपने क्लेचर से पूरे हेयर्स सिक्योर कर लिए हैं। इसके बाद मैं घूंघट रख लूँगी। तो मेरा मेकअप लुक कंप्लीट हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करना, जो नई नवेली दुल्हन होने वाली हैं जो या हो चुकी हैं उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अच्छे अच्छे वीडियो के साथ। Bye bye, take care.